आप जो ये सामने देख रहे हैं, ये मैंने लगाई हुई है मंकी नेट और मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सर आपके एरिया में मंकी नहीं आते। अक्सर लोगों के गार्डन में जो बंदर आते हैं और वो सारे पौधों को ख़राब कर देते हैं और बहुत सारे लोग जो है इस समस्या से परेशान हैं। तो इसका बहुत ही आसान सा सॉल्यूशन मैं आज आपके सामने लेकर आया हूँ, ये मंकी नेट। अब ये मंकी नेट के फ़ायदे क्या हैं मैं आपको समझा देता हूँ और ये मंकी नेट आपको मिल जाएगी वेबसाइट organic बाज़ार डॉट नेट पर। एक्चुअली मैंने ये जो यहाँ मंकी नेट लगाई है, ये एज अ क्रीपर नेट लगाई है। मुझे क्रीपर की तरह इसका इस्तेमाल करना था क्योंकि मेरे गार्डन में बंदर आते नहीं हैं तो मैंने मंकी नेट लगाई नहीं थी। अब मंकी नेट और क्रीपर नेट में क्या अंतर होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले समझ लेते हैं ये मंकी नेट होती क्या है। तो देखिए ये जो मंकी नेट है ये प्लास्टिक से बनी होती है और इसमें इस तरह से नॉट लगाई जाती है, ये मशीन से ही बुनी जाती है और लगभग दो बाई दो इंच का ये स्क्वायर बन जाता है। ये इतना छोटा स्क्वायर होता है कि इसमें हम हमारा हाथ पूरा अंदर नहीं कर सकते। देखिए इस तरह से ये फंस जाता है और ये काफ़ी मजबूत है, ये टूटेगी नहीं और ये ख़राब नहीं होती धूप में। साथ में जब आप इसे लगा देंगे, जैसे मैंने आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से शुरू की है और इस तरह से पूरे यहाँ पर लगा दी है, सामने से बस ये खुला हुआ है। अगर हम इसे सामने से भी ऐसे बंद कर दें तो अब अंदर इसके कोई नहीं जा सकता, ना कोई कबूतर, ना बंदर, ना बिल्ली, कोई भी नहीं जा सकता। ये बिल्कुल सेफ एरिया हो जाता है अगर आपकी, आप सब्जियां लगा रहे हैं या कोई भी पौधा आप लगा रहे हैं तो उसके लिए। और साथ में ये जो, जो मंकी नेट है, ये इसको जब बंदर आते हैं तो वो इसको तोड़ने की कोशिश करते हैं जो टूटती नहीं है। और अगर वो ज़्यादा करेंगे तो यहाँ पे उनके हाथों में भी क्या होगा कि परेशानी होगी, उनको दर्द होगा, तो वो फिर वहाँ पे नहीं करते। तो बंदरों के लिए ये मंकी नेट बहुत ही फ़ायदेमंद है। अक्सर ये जहाँ मंदिर होते हैं उसके आसपास के जितने भी लोग हैं उनको बहुत परेशानी होती है। गार्डन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, दिल्ली यूपी के तरफ ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, वहाँ से बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट्स आते हैं। ये काफ़ी लंबे समय से हम इस्तेमाल कर रहे हैं और इसे जो वेबसाइट में लिस्ट किए हुए एक साल से ज़्यादा समय हो गया है। काफ़ी लोगों ने इसे ख़रीदा है, इस्तेमाल किया है, काफ़ी अच्छा इसका रिस्पॉन्स मिला है। तो ये तो है मंकी नेट। ये आपको अलग-अलग साइज़ में मिल जाएगी, आपकी जो ज़रूरत है उस हिसाब से ले लें। बस इसमें आपको क्या काम करना होगा, इस तरह से या तो लकड़ी का फ्रेम चाहिए आपको, या फिर मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे गार्डन में देखिए इस तरह से लोहे का फ्रेम बना है, तो ये बाहर से पूरा लोहे का फ्रेम बनाकर आप इसमें मंकी नेट लगा दीजिए, बाहर लगा दीजिए, ऊपर लगा दीजिए, तो फिर कोई भी बंदर आपके अंदर नहीं आएंगे। ऊपर से पूरी कवर है, यहाँ धूप वगैरह ये बिल्कुल नहीं रोकती, तो धूप से आराम से आपके पौधों को धूप भी मिलती रहेगी। अब जो मंकी नेट होती है इसका ये जो स्क्वायर है ये छोटा होता है, और जो क्रीपर नेट होती है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है हमारी क्रीपर नेट। अब क्रीपर नेट का जो एक स्क्वायर है ये चार बाई चार इंच का होता है और आराम से इसके अंदर बाहर आप हाथ कर सकते हैं ताकि आपको कोई भी चीज़ तोड़ने में परेशानी ना हो। तो मंकी नेट को क्रीपर नेट की तरह इस्तेमाल तो कर सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि फिर क्या होता है, जैसे मुझे ये खीरा आप देख रहे हैं लगी है, तोड़ना है तो मैं नहीं तोड़ पा रहा हूँ, तो ये प्रॉब्लम है इसके साथ। तो मुझे फिर वापस वहाँ से आना पड़ेगा तभी मैं तोड़ पाऊँगा। तो ये सेम केस होता है हमारे बंदर के साथ। अब ये तो ये पास है तो बंदर इसे तोड़ सकते हैं, तो इसे हमें थोड़ा सा दूर रखना है, मतलब कि पौधे से लगभग एक फीट की दूरी पर मंकी नेट हो, ताकि ये हाथ है इतना ही जा पाए और पौधे को नुकसान ना पहुंचा पाए बंदर। तो अगर आपके गार्डन में भी बंदर आते हैं और आप उनसे परेशान हैं तो आप इस तरह का मंकी नेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि इससे कुछ फ़ायदा होगा तो बिल्कुल आप इसका इस्तेमाल करें। इसे ख़रीदने की जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां जाकर आप इसे ख़रीद सकते हैं। और, और क्या आप उपाय करते हैं बंदरों से अपने पौधों को बचाने के लिए, उसके बारे में भी कमेंट्स करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको इसी तरह की और भी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.